न्यूस्टॉक लाइब के साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारे रोमांचिक वीडियो आप तक निरंतर पहुचते रहें मीरा रोट के पोले स्टेशन में बलतकार के दो मामले दर्ज तो अभी प्रॉब्लम ऐसा आ रहा है कि छोटे बच्चों को भी अभी मेडिया बहुत पॉपुलर होगा है सोशल मेडिया तो इसकी वो जैसे बच्चों के पास अभी हम छोटे चोटे बच्चों के पास भी मोबाइल देखते हैं अभी तो हमसे जादा भी होश्यार हो गए उसमें एंड्रोइड मोबाइल वगेरा तो जादा उसका यूज करने लगे लेकिन उसका तो खाली सोशल मेडिया का हमारे लिए फाइदा भी है और उसका नुक्सान भी है लेकिन छोटे बच्चों का प्रॉब्लम ऐसा रहता है क उनको अच्छी और बुरी बाते उसमें फरक नहीं समझ में आता वो जो देखते हैं वो करने की कोशिश करते रहते हैं तो मुझे शिर्फ यही कहना है कि यह जिम्मेदारी हमारी चोटे बच्चों के प्रति हम जिम्मेदारी सबसे पहले रहते हैं माबाप की क्योंकि अभी कि बहुत बड़ा सोचल मेडिया भी बढ़ गया है इसलिए उनको कोई भी बाते ज्यादा जल्दी पता जाती है और उनको थोड़ा सा क्राइम में भी ज्यादा प्यूरियसिटी रहती है लोगों की जो टीवी पे भी आ जाते हैं न्यूज वगेरा देखकर उनको लगता है उनको पर एफेक्ट रहता है कि चोलो हमारे माबाप का भी हम पर ध्यान है और दूसरी बात वो स्कूल में भी जाते हैं तो उदर भी टीचर वगेरा लोगों का भी रहता है कि उनको भी आवेर्नेस रखनी चाहिए वो ज्यादा तो रखने की कोशिश करते हैं लेकिन बच् लोग WA Universe उनको ने उनकी तरफ ध्यान देना चाहिए औरसमें लेकिन जैजाओि जमीधर समाच की जिनको छोटे बच्चों की तरफ समवेदन शीलता से और उन पर क्या अच्छा असर होगा और क्या बुरा असर होगा इसकी तरफ ज्यादा से ध्यान देना चाहिए और अगर कुछ बात है 커ुछ किदर घटना घड़ी है कुछ दूर घटना घड़ रही है या किसी बच्चे के साथ या किसी बड़े के साथ, तो पुलिस टेशन को अपरोच करना चाहिए, क्योंकि बहुत ज्यादा ऐसा रहता है कि छोटे बच्चों को दबा देते हैं, नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो भी डर हुई रहती हैं, कभी-कभी वो बता दी नहीं, तो सबसे उसके करिब रहते हैं माबाप तो उन्होंने पूछना चाहिए बाबा कोई है बैड टच गुड टच अभी वह बहुत चल रहा है कि बैड टच के साई गुड टच के साई उसको उनको बताना चाहिए